Hello friends, my name is Dharmendra Verma और आप देख रहे हैं Verma Technical Learning. आज हम लोग 20 क्वेश्चन कवर करने वाले हैं, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। अगर आप cgvyapam और CGPSC की तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए, ताकि मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचते रहें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान इस राज्य में नहीं है? ऑप्शन ए है भारतीय प्रबंधन संस्थान, ऑप्शन बी है अखिल भारतीय आयु आयुर्विधान विज्ञान संस्थान और ऑप्शन सी है भारतीय प्रौद्योगिक संस्थान और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। करेक्ट हमारा आंसर आ जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर सी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, भारतीय औद्योगिक संस्थान। निम्नलिखित में से कौन सा संस्थान इस राज्य में नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? भारतीय औद्योगिक संस्थान। सेकंड हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, यह राज्य निम्नलिखित में किन नदी तंत्रों का जल ग्रहण क्षेत्र है? ऑप्शन ए है गंगा गोदावरी महानदी, ऑप्शन बी है महानदी गोदावरी कृष्ण और ऑप्शन सी है महानदी तापी गोदावरी और ऑप्शन डी है महानदी गोदावरी कावेरी। तो इसका करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, गंगा गोदावरी महानदी। यह राज्य निम्नलिखित में किन नदी तंत्रों का जलग्रह क्षेत्र है? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार लगा दोगे? ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा, Ganga Godavari Mahanadi. Option number A को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वर्तमान में इस राज्य में कुल कितने जिले हैं? ऑप्शन ए है 19, ऑप्शन बी है 21 और ऑप्शन सी है 27 और ऑप्शन डी है 18। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? 27। ऑप्शन नंबर सी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। वर्तमान में इस राज्य में कुल कितने जिले हैं? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार लगा दोगे? 27। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। ऑप्शन ए है मौलाना आज़ाद, ऑप्शन बी है महात्मा गांधी, ऑप्शन सी है जवाहरलाल नेहरू और ऑप्शन डी है आचार्य कृपलानी। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, मौलाना आज़ादी। भारत छोड़ो आंदोलन के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार लगाओगे? Maulana Azad. Option number A इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या इस राज्य में है। ऑप्शन ए है सिक्स, ऑप्शन बी है थ्री, ऑप्शन सी है फाइव और ऑप्शन डी है फोर। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी को आप लोग सेलेक्ट कर लेंगे, थ्री आ जाएगा। राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या इस राज्य में है तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, थ्री आ जाएगा। अगला प्रश्न की ओर चलते हैं। भारत के चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन ए है doctor Y B Reddy, option B है पार्थ सारथी और ऑप्शन सी है विजय केलकर और ऑप्शन डी है अभिजीत सेन। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, doctor Y D Reddy. Option number A इसका करेक्ट आंसर आएगा। भारत के चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो doctor Y B Reddy. Option number A इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, जो कि इम्पोर्टेंट है। एक विद्यार्थी अपने तीन प्रश्न पत्रों में नब्बे, साठ तथा चौवन अंक प्राप्त करते हैं। यदि इन प्रश्न पत्रों में कुल अंक क्रमशः सौ, डेढ़ सौ तथा दो सौ है तो कुल प्रतिशत क्या है? ऑप्शन ए है चौंसठ, ऑप्शन बी है सत्तर, ऑप्शन सी है अड़सठ और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? चौंसठ। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आएगा। क्वेश्चन को एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। एक विद्यार्थी अपने तीन प्रश्न पत्रों में नब्बे, साठ तथा चौवन अंक प्राप्त करते हैं। यदि इन प्रश्न पत्रों में कुल अंक क्रमशः सौ, डेढ़ सौ और दो सौ तो उसका कुल प्रतिशत कितना होगा? सिक्सटी फोर परसेंट होगा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। भारत के संविधान की किरा अनुच्छेद द्वारा केंद्र सरकार नए राज्य का निर्माण करती है। ऑप्शन ए है अनुच्छेद थ्री, ऑप्शन बी है अनुच्छेद चार, ऑप्शन सी है अनुच्छेद छः और ऑप्शन डी है अनुच्छेद सेवन। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, अनुच्छेद थ्री। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। भारत में राष्ट्रीय आय का अनुमान किस संगठन द्वारा लगाया जाता है? ऑप्शन ए है Reserve Bank of India, option B है वित्त मंत्रालय, ऑप्शन सी है राष्ट्रीय न्यादर्श सर्वेक्षण संगठन और ऑप्शन डी है केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे।
भारत में राष्ट्रीय आय का अनुमान किस संगठन द्वारा लगाया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी को आप लोग सिलेक्ट, सॉरी डी को सिलेक्ट करेंगे, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से वह कौन सी वह छोटी सी छोटी संख्या होती है जिसमें छः, नौ, पंद्रह तथा अट्ठारह से विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में शेष चार रहता है? ऑप्शन ए है एक सौ चार, ऑप्शन बी है एक सौ आठ और ऑप्शन सी है चौरानवे और ऑप्शन डी है बयानवे। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा चौरानवे। क्वेश्चन को एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। निम्नलिखित में से वह छोटे से छोटे संख्या कौन सी है जिसमें छः, नौ, पंद्रह तथा अट्ठारह से विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में चार शेष रहे? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? चौरानवे। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। इस राज्य में निम्नलिखित में कौन सी नद नकदी फसल है? ऑप्शन ए है धान, ऑप्शन बी है बाजरा, ऑप्शन सी है गेहूं और ऑप्शन डी है गन्ना। तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। इस राज्य में निम्नलिखित में कौन सा नदी फसल है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, गन्ना आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा नदी का मुहाना है। ऑप्शन ए है गंगोत्री, ऑप्शन बी है मानसरोवर, ऑप्शन सी है दुआर और ऑप्शन डी है सुंदरबन। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? सुंदरबन। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। गंगा नदी का मुहाना कौन सा है? सुंदरबन। ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, निम्न महारत्न कंपनियों में से किस नवीनतम कंपनी को शामिल किया गया है? ऑप्शन ए है एन टी पी सी और ऑप्शन बी है S A I L SAIL और ऑप्शन सी है सी I L और ऑप्शन डी है बी एच ई एल। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, बी एच ई एल। निम्न महारत्न कंपनियों में किस नवीनतम कंपनी को शामिल किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, B H E L. Option number D इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन, सामान्यतः भारतीय राष्ट्रपति राज्यपाल के नियुक्त के समय उस राज्य के मुख्यमंत्री से सलाह देता है, यह है संवैधानिक बाध्यता, ऑप्शन बी है मान्यता या परंपरा, ऑप्शन सी है कानून और ऑप्शन डी है राष्ट्रपति का दायित्व। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, मान्यता या परंपरा।
सामान्यतः भारतीय राष्ट्रपति राज्यपाल के नियुक्ति के समय उस राज्य के मुख्यमंत्री से सलाह लेता है। यह है ऑप्शन नंबर बी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, मान्यता या परंपरा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भुवनेश्वर किस रेल जोन का मुख्यालय है? ऑप्शन ए है पूर्व, ऑप्शन बी है दक्षिण पूर्व और ऑप्शन सी है दक्षिण पूर्व मध्य और ऑप्शन डी है पूर्व तट। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, पूर्व तट। भुवनेश्वर किस रेल जोन का मुख्यालय है? तो पूर्व तट का मुख्यालय है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इस राज्य में कितने राज्यसभा सदस्य हैं? ऑप्शन ए है पाँच, ऑप्शन बी है आठ, ऑप्शन सी है तीन, ऑप्शन डी है छः। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? पाँच। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आएगा। इस राज्य में कितने राज्यसभा सदस्य है? तो आंसर में आप लोग किसे टिक मार लगाओगे? पाँच। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूर्य ऊर्जा का अंततः स्रोत निम्नलिखित में किन कारण से है? ऑप्शन ए है नियंत्रण विखंडन अभिक्रिया, ऑप्शन बी है अभिनियंत्रण विखंडन अभिक्रिया और ऑप्शन सी है नियंत्रण संग्रहालय अभिक्रिया और ऑप्शन डी है अभिनियंत्रण संलग्न अभिक्रिया। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे, अनियमित विखंडन अभिक्रिया। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर आएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, V point zero one plus zero one zero point zero zero six four का मान है। ऑप्शन ए है zero point zero three, option B है ज़ीरो पॉइंट थ्री और ऑप्शन सी है ज़ीरो पॉइंट नाइन और ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Zero point three. Option number B को आप लोग सिलेक्ट कर लेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्वतंत्रता संग्राम में इस राज्य का प्रथम शहीद होने का गौरव किसे प्राप्त है? ऑप्शन ए है ध्रुवराज, ऑप्शन बी है भजदेव और ऑप्शन सी है वीर नारायण सिंह और ऑप्शन डी है माधव राव सप्रे। तो करेक्ट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? Veer Narayan Singh. Option number C इसका करेक्ट आंसर आएगा। स्वतंत्रता संग्राम में इस राज्य का प्रथम शहीद होने का गौरव किसे प्राप्त है? ऑप्शन नंबर सी को आप लोग सिलेक्ट करेंगे, वीर नारायण सिंह। और लास्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, महानदी का मैदान निम्नलिखित में विस्तृत है। ऑप्शन ए है उत्तरी छत्तीसगढ़, ऑप्शन बी है मध्य छत्तीसगढ़ और ऑप्शन सी है दक्षिण छत्तीसगढ़ और ऑप्शन डी है सभी में। तो इसका आंसर आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएंगे। महानदी का मैदान निम्नलिखित में विस्तृत है, ऑप्शन आप लोगों के सामने है। आई होप कि वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, तो एक लाइक कर देना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि हर किसी का इस वीडियो से लाभ मिल सके। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑन करना बिल्कुल भी मत भूलिए। मैं मिलता हूं अगला वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you for watching my video दोस्तों।